नमस्कार दोस्तों, एक बड़ी ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करनी है। मेरे एक मित्र हैं, उन्होंने मुझे एक बिल शेयर किया है और वो बिल है seltos का और 20,000 किलोमीटर चली हुई थी गाड़ी और उसका जो खर्चा आया है वो आया है आपका लगभग अठारह हजार पाँच सौ चौरासी, लगभग नहीं एग्जैक्टली अठारह हजार पाँच सौ चौरासी, बीस हजार किलोमीटर की सर्विस। और kia के पोर्टल में अगर आप जाएंगे और 1.5 नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन वाली जो seltos है उसका आप 20,000 किलोमीटर वाली सर्विस का खर्चा देखेंगे तो उनके मुताबिक वो आता है तैंतालीस सौ रुपये के आसपास। लेकिन यहाँ पर इतना ज़्यादा क्यों, मैं आपको बताता हूँ। और इसमें कई ऐसी चीज़ें हैं आपको सुनकर हंसी आएगी कि ऐसे भी उन्होंने जो है पैसे चार्ज किए हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ जो पार्ट की कॉस्ट है वो टोटल लगभग आपकी 4,900 की है और लेबर की है 10,820 और उसके बाद जो टैक्सेस पड़ते हैं वो तो आपको पता ही है, वो हर सर्विस सेंटर में आपको मिलेंगे और उसकी वजह से बिल हो गया अठारह हजार पाँच सौ चौरासी। तो हुआ क्या है, मैं यहाँ पर आपको पार्ट में बताता हूँ पार्ट क्या क्या लगे हैं फालतू के जो जो उन्होंने एड ऑन करे हैं। सबसे पहली चीज जो है यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो जो वेट है, मतलब कि जो व्हील बैलेंसिंग होती है उसका वेट बिल्कुल जायज है, उसके पैसे सही है। दूसरा है फिल्टर एयर क्लीनिंग, मतलब कि जो एसी का फिल्टर है उसका चार्ज भी बिल्कुल जायज है। बैटरी वाटर के छब्बीस रुपए ले रखे हैं, चलो मान लिया ठीक है। ब्रेक फ्लूइड के उन्होंने इकतीस रुपए ले रखे हैं। नाइट्रोजन के एक सौ नब्बे रुपए उन्होंने ले रखे हैं। इंजन ऑयल के बारह सौ तेईस रुपए ठीक है। और वाइपर ब्लेड भी अगर चेंज हुई तो उसके भी ठीक है। साइलेंसर कोटिंग, ये गाड़ी को दो साल हुए हैं, वारंटी के अंदर है। इस गाड़ी में जो है रस्ट लग गई थी इसके साइलेंसर में, अगर वो चाहते तो उसको रिप्लेस भी कर सकते थे वारंटी में, लेकिन उन्होंने कोटिंग कर दी और बिना बताए, जिसके उन्होंने पंद्रह सौ रुपए चार्ज करे हैं। ठीक, ये फालतू की चीज। थ्रोटल बॉडी क्लीनर बीस हजार में मुझे नहीं लगता कि इसकी जरूरत है, लेकिन अगर कर भी दिया तो ठीक है। ये ऐसा है कि कर भी दिया तो ठीक है, नहीं भी करोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन इसके चार सौ सत्रह रुपए, चलो इतने तो जायज हैं, कोई इसमें दिक्कत वाली बात नहीं है। उसके बाद जो है नाइट्रोजन की इन्होंने कैप लगाई थी, सोलह रुपए उसके ले लिए। वाइपर की रबर असेंबली, ऑयल फिल्टर तीन सौ साठ रुपए और एयर फिल्टर तीन सौ इकहत्तर रुपए, ये सब चीजें ठीक है। ये रही टोटल पार्ट की कॉस्ट और जो पंद्रह सौ रुपए इनके जो है मुझे फालतू लगे यहाँ पर। अब चलते हैं लेबर कॉस्ट की तरफ। सबसे पहला जो है अलॉय व्हील केयर, इसमें चार सौ पैंसठ रुपए ले रखे हैं और उस गाड़ी में अलॉय व्हील नहीं है, वो seltos के नीचे वाले वेरिएंट्स में से है वो गाड़ी जिसमें अलॉय व्हील नहीं आता है, ठीक है। ये फालतू का उन्होंने जोड़ रखा है। और व्हील बैलेंसिंग चलो ठीक है। इंटीरियर एनरिचमेंट, इसके सत्रह सौ अड़हत्तर पे फालतू कोई जरूरत नहीं है। वाइपर ब्लेड असेंबली ये जायज है बिल्कुल। और रोडेंट रिपेलेंट अपने आप ही इसके नौ सौ तिहत्तर रुपए, ये चूहों से प्रोटेक्शन के लिए होता है लेकिन इसकी कोई जरूरत नहीं थी। और रियर ब्रेक कैलिपर असेंबली उसके सात सौ रुपए ले रखे हैं, शायद इसमें कुछ काम करा इन्होंने, मतलब कि हो सकता है कि सफाई वगैरह करी हो, चलो इसका भी जायज मान लेते हैं। अब आता है एक्सटीरियर एनरिचमेंट, ये जो है अठारह सौ तिरसठ रुपए, कोई जरूरत नहीं है इतनी नई गाड़ी में। उसके बाद एक और फालतू खर्चा है, एसी को डिसइंफेक्ट कराया इन्होंने, उसके सात सौ उन्नीस रुपए, अलाइनमेंट के सात सौ सत्तर रुपए, ये ठीक है। थ्रोटल बॉडी कार्बन क्लीनिंग, इसके दो सौ अस्सी लिख रखे हैं, चलो मान लिया ठीक है। फ्रंट ब्रेक कैलिपर इसके 630, पीएमएस लेबर मतलब कि जो लेबर कॉस्ट आता है वो है दो हजार अस्सी रुपए। अब आप बताओ इसमें कितने फालतू खर्चे इन्होंने एड ऑन कर रखे हैं। तो ये सब चीजों को मिला के जो सर्विस का कॉस्ट है अठारह हजार के आसपास चला गया। सबसे ज्यादा खर्चा जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं लेबर कॉस्ट में आया। अब बात करते हैं ओनर की, उन्हें इतनी ज्यादा जानकारी नहीं थी, वो तो यही सोच रहे थे ये जो चीजें हो रही है मेरी गाड़ी की भलाई के लिए हो रही है, उसकी केयर के लिए हो रही है, लेकिन यहाँ पर इनका इंटेंशन कुछ और ही था। पता नहीं किस बात की भुखमरी है यहाँ पर इनके सर्विस सेंटर में जो कि इतना गलत बिल बनाते हैं। और सबसे गलत बात तो मुझे ये लगी अलॉय व्हील केयर, इसका मतलब आप सोच सकते हो इंटेंशनली उन्होंने जो है जबरदस्ती बिल को बढ़ाने की कोशिश करी है। पेट्रोल गाड़ी की सेकंड सर्विस आप खुद सोचिए अठारह हजार पांच सौ चौरासी रुपए। देखो सर्विस सेंटर की डिटेल मैं आपको बता नहीं सकता क्योंकि मैं नहीं चाहता कि ओनर को कोई परेशानी हो, और मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पर रखा है कि ऐसा भी होता है। आप अगर अपनी गाड़ी की सर्विस कराने जाते हैं तो इन चीजों का ध्यान रखा करिए। और ये कहानी सिर्फ kia के सर्विस सेंटर की नहीं है, ऐसा कोई भी ब्रांड के सर्विस सेंटर आपको कर सकते हैं, चाहे वो मारुति हो, हुंडई हो, टाटा हो। बस आपने क्या करना है, अपनी आंखें खुली रखनी है और ऐसा अपने साथ नहीं होने देना है। ये चीज तो इनके साथ हो चुकी है, इन्होंने बिल पे भी कर दिया, लेकिन आपके साथ ऐसा ना हो। आप उसके लिए क्या करें, जब भी आप अपनी शेड्यूल सर्विस के लिए जाते हैं, गाड़ी में क्या क्या मैंडेटरी काम है वो देख लीजिए। थोड़े बहुत काम एक्स्ट्रा भी हो जाते हैं लेकिन वो जायज होने चाहिए, वो देख लीजिए, उसका क्या खर्चा आ रहा है उसका एस्टिमेट मांगिए और उसके बाद जो है डिसाइड करिए कि मुझे सर्विस करानी है या नहीं करानी है। फालतू के पैसे तो एड ऑन नहीं कर रहा है। आपकी गाड़ी की सर्विस हो जाती है तो आप बिल देखिए अपना प्रॉपरली, उसमें ये देखना कि आपने जो करने को बोला है वही किया होना चाहिए। अगर कुछ एक्स्ट्रा करता है सर्विस सेंटर वाला तो आपके पास उसका कॉल आना चाहिए कि ये काम आपकी गाड़ी में काफी जरूरी है, ये मैं करवाऊं या फिर नहीं करवाऊं। ये होती है ट्रांसपेरेंसी, ये होनी चाहिए हर एक सर्विस सेंटर में। तो यही कुछ छोटी मोटी बातें हैं जिसकी वजह से आप अपने आप को जो है ठगने से बचा सकते हैं सर्विस सेंटर से। तो उम्मीद करता हूं आपको कि ये वीडियो पसंद आया होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, उनको इन्फॉर्मेशन दीजिए जिसके पास गाड़ी है, क्योंकि सर्विस सेंटर वाले भाई साहब पैसे कमाने के लिए ही बैठे हुए हैं, उनको तो चाहिए बकरा। सही बात मैं आपको बता रहा हूँ। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं बहुत जल्द आपसे एक नई वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, ख्याल रखिए अपना, भारत माता की जय।